नमस्ते दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। जैसा कि पता होगा अभी जो हम लोग का जो क्लास चल रहा है वो बिहार एससीईआरटी और NCERT का यहाँ पे ज्योग्राफी का क्लास टेंथ का मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, जिसमें कि ऑलरेडी चैनल पे दो इसका मतलब क्लास दस के ज्योग्राफी का दो वीडियोस अपलोड किए जा चुके हैं। अगर कि आप उसको नहीं देखे होंगे तो जाकर उसको देख सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया था इसमें टोटल नंबर ऑफ चैप्टर्स ग्यारह है। सबसे बड़ा जो चैप्टर है लगभग तीन सौ पेजों का ये चैप्टर है। यहाँ पे आपका चैप्टर नंबर वन था। आज इसका चैप्टर नंबर वन का ही पार्ट थ्री होने वाला है। इससे पहले अगर चैनल पर आप लोगों ने वो पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखें तो जाकर देख लें, या अगर क्लास सिक्स से लेकर क्लास नाइन तक का ज्योग्राफी का आप वीडियोस नहीं देखे हैं आप लोग तो जाकर आप उसको भी देख सकते हैं। इसको हम अपना स्टार्ट करते हैं जहां से हमने छोड़ रखा था, ठीक है। जैसे ही आइएगा आज की क्लास में तो हम आज पढ़ने वाले हैं खनिज संसाधन के बारे में कि भारत में खनिज संसाधन का आखिर बंटवारा किस तरीक़ा से हुआ है, किस क्षेत्र से क्या क्या चीज़ प्राप्त होता है, ठीक है। तो खनिज संसाधन में जैसे ही आइएगा तो आपको पता होगा जो सबसे ज़्यादा लौह और मैग्नीज का जो भंडार है ना वो धारवाड़ समूह में पाया जाता है। और ये जो धारवाड़ समूह है वो पूर्व कैम्ब्रियन युग के चट्टान है यहाँ पे धारवाड़ समूह में, ठीक है, आप लोग समझ गए। और उसके बाद जो तांबा है, यहाँ पे सीसा है और जस्ता जो है ये अरावली श्रेणी में पाई जाती है, ठीक है। उसके बाद जो यहाँ पे देख सकते हैं जो अधिकांश खनिज धा, धारक जो चट्टानें पाई जाती हैं वो प्रायद्वीपीय भारत में पाए जाते हैं, जैसे कि आपको पता होगा ऑलरेडी मैंने ये चीज़ पहले भी पढ़ा रखे हैं, ठीक है। उसके बाद जैसे ही आगे आइएगा तो आगे अगर के यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे दिए गए हैं कि भारत में पाए जाने वाले लौह अयस्क तीन प्रकार के होते हैं। तीन तरीका के यहाँ पे लौह अयस्क पाए जाते हैं। कौन कौन से? हेमेटाइट, मैग्नेटाइट और लिमोनाइट है। यहाँ पे तीन तरीका से आप लोग याद रखिएगा। और उसके बाद भारत जो है पूरे विश्व के लौह भंडारण का एक चौथाई भाग आंकलित करता है, यहाँ पे पाया जाता है, ठीक है। जो कर्नाटका है भारत का मतलब ये जो राज्य है वो एक चौथाई लोहा, जितने ही मतलब भारत में लोहा प्राप्त होते हैं उसके वन फोर्थ यानी कि एक चौथाई लोहा यहाँ पे उत्पादन होते हैं। जो जहाँ पे अगर कर्नाटक में जाइएगा बेलारी, हॉस्पेट, संदूर आदि क्षेत्र जो है लौह अयस्क क्षेत्र है। आप लोग ये चीज़ अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, जो भी लोग यहाँ पे बीपीएससी का टीआरई थ्री का तैयारी कर रहे हैं या टी या टीआरई फोर का तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए मैं एक बेहतरीन यहाँ पे स्टडी किट लेकर आ गया हूँ जिसका नाम है बीपीएससी का सिलेक्शन किट। इसके बारे में ऑलरेडी मैंने बहुत बार आपसे बातें कर चुके हैं। इससे पहले मैंने टीआरई वन में और जो जो टीआरई टू में जो परीक्षाएं हुई थी उससे एनालिसिस भी किए थे कि ये जो मैं अपना स्टडी किट आपको प्रोवाइड करता हूँ इससे कितने सारे सवाल उसमें लड़े हुए थे, तो जाकर देख सकते हैं। ये एक बहुत ही बेहतरीन बीपीएससी का सिलेक्शन किट है जो अगर आप सेल्फ स्टडी करके यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं बीपीएससी का तो उसके लिए ये रामबाण साबित होगा। इसमें जो भी आपका सिलेबस दिया गया है बीपीएससी के द्वारा वो सारा कुछ मैंने अच्छे तरीके से एक जगह पे कंपाइल कर दिए हैं। जैसे कि क्लास क्लास सिक्स से लेकर क्लास टेन तक का S C R T N C R T जो भी बुक्स है उसके चैप्टर वाइज मैंने नोट्स बना दिए हैं, जैसे कि आप ये वीडियो देख रहे हैं। जैसे मैं साइंस हो गया, हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया। बाकी बीपीएससी का जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, जैसे कि आपको पता होगा जो अपना बीपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम में, स्टैंडर्ड एग्जाम में सवाल पूछते हैं, कई बार होता है कि वो सवाल भी रिपीट हो जाते हैं, तो ये सारा कुछ का मैं एमसीक्यूज़ का अलग से पीडीएफ दूंगा। साथ ही साथ टीआरई वन टू का जो यहाँ पे बीपीएससी ने परीक्षा लिए थे उसका क्वेश्चन आंसर देंगे। साथ ही साथ जो 500 मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हम प्रोवाइड करते हैं उसको प्रोवाइड करेंगे, और भारत का राष्ट्रीय आंदोलन ये आप हम आपको एक पीडीएफ प्रोवाइड कराएंगे। ये कंप्लीट पैकेज होने वाला है। जो भी यहाँ पे लोग पीआरटी की तैयारी कर रहे हैं या सिक्स टू एट जूनियर लेवल की तैयारी कर रहे हैं, बाकी जो नाइन्थ और टेंथ का तैयारी कर रहे हैं और एलेवन ट्वेल्व को तैयारी करने कर रहे हैं, तो उनको इसको जो सिक्स टू टेन है इसको उनको पढ़ना होगा सिक्स टू ट्वेल्व, बस बाकी सिलेबस चीज़ें सेम रहेंगी। आई होप कि आप लोग बातें समझ गए होंगी। तो जिनको भी चाहिए होगा ये स्टडी किट, दिए गए नंबर पर 9176800345 पर हमको व्हाट्सअप कर सकते हैं और मात्र मात्र अभी आप इसको 299 में ले सकते हैं। एक बहुत ही बेहतरीन किट है, इससे बहुत सारे सवाल एग्जाम में देखने को डायरेक्ट टू डायरेक्ट मिलते हैं। अगर कि आप इतना बुक्स नहीं पढ़ना चाहते हैं तो ये समझ लीजिए कि तीस चालीस बुक का एक समरी मैं आपको पीडीएफ के फॉर्म में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। कम समय में आप बहुत बेहतर तरीके से तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, आशा करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। चलते हैं कंटेंट के ऊपर में। जैसे ही आइएगा यहाँ पे मैंने आपको बता रखे हैं, क्या बताएं कि यहाँ पे जो कर्नाटका है यहाँ पे एक चौथाई यहाँ पे मिलता है। उसके बाद आता है कि महाराष्ट्र में लौह अयस्क के खाने जो हैं, महाराष्ट्र में अगर जाइएगा तो लौह अयस्क के खाने हैं जैसे चंद्रपुर हो गया, रत्नगिरी हो गया, जो है इसका भंडारण जिला में मिलता है। उसके बाद आता है मैग्नीज के उत्पादन में भारत का स्थान जो है तीसरा स्थान है, और पहला जो स्थान है वो रूस है और दूसरा का स्थान है वो दक्षिण अफ्रीका है। आप लोग ये दोनों भी याद रखिएगा। इसका जो मैग्नीज का दोस्तों जो उपयोग होता है वो जंगरोधी इस्पात बनाने में होता है। ठीक है, उसके बाद लोहा एवं इस्पात का जो मिश्र धातु बनता है उसको भी इसके थ्रू बनाया जाता है। उसके बाद आता है कि जो बॉक्साइट का भंडारण होता है वो सबसे ज़्यादा भंडारण और उत्पादन यहाँ पे उड़ीसा के द्वारा होता है। ठीक है, उड़ीसा भारत का कुल उत्पादन का बयालीस प्रतिशत बॉक्साइट उत्पादित करता है, आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पे उड़ीसा बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे झारखंड का पूर्वी एवं पश्चिम सिंहभूम जो जिला है वहाँ तांबा का सबसे बड़ा उत्पादन है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद आता है जो राजस्थान का खेतड़ी है दोस्तों, खेतड़ी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तांबा का वहाँ पे विस्तृत क्षेत्र पाया जाता है। केवल खेतड़ी में ही नहीं, खेतड़ी के खेतड़ी के साथ साथ सिंघाना, मेखला आदि में यहाँ पे मिलता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है खेतड़ी एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप लोग इसको भी याद रखिएगा। साथ ही साथ तांबा करके और आप लोग याद रखना चाहते हैं तो मध्य प्रदेश के बालाघाट तथा छत्तीसगढ़ के दुर्ग में भी तांबा पाया जाता है। ये जितना भी चीज़ें आप देख रहे हैं ना, आपका जो भी N C R T S C R T book है, एक एक लाइन मैंने पढ़ने के बाद, जैसे क्या होता है आप लोग बुक्स किस तरीक़ा से पढ़ते हो, आप बस बुक्स पढ़ते होंगे, उसके बाद जो भी मिडिल पॉइंट आता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट, उसको हाईलाइट कर देते होंगे, ठीक है। मैं भी सेम तरीके से पढ़ता हूँ और यही जो आप जो नोट्स देख रहे हैं वही जो हाईलाइटेड केवल मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट हुआ ना, उसी को मैंने पीडीएफ के फॉर्म में यहाँ पे आप लोगों के लिए बना बना दिया हूँ। तो समझ लीजिए आपको कितना समय ज़्यादा बचेगा। अगर के NCERT आप पढ़ने जाते हैं तो पहली बात तो उसका लैंग्वेज बहुत टफ दिया रहता है, उसके बाद यहाँ पे बहुत लंबा चौड़ा आपको एक पैराग्राफ पढ़ना रहता है, उसमें से एक दो पॉइंट जो होते हैं समझिए कि एग्जाम के नज़रिए से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो उसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। लेकिन हाँ ये भी बात है, अगर कि आप खुद से पढ़िएगा तो उससे ज़्यादा आपको समझ में चीज़ें आएंगी, क्योंकि आपको पीछे का कॉन्टेस्ट पूरा मालूम रहेगा कैसे वो वर्क कर रहा है। और यहाँ पे क्या है कि बस आपको मैं बुलेट पॉइंट आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे भी आप पढ़ना चाहते हैं, खुद से भी NCERT पढ़ना चाहते हैं, बहुत बढ़िया, वो तो और सुपर है। चलिए ठीक है, चलते हैं। जैसा कि यहाँ पे है कि भारत विश्व में सीट अभ्रक का अग्रणी उत्पादक है। याद रखिएगा, भारत में किस प्रकार के यहाँ पे बहुत बार सवाल पूछा जा चुका है, कौन सा अभ्रक, सीट अभ्रक यहाँ पे। और बिहार झारखंड मिलाकर भारत में जितने भी यहाँ पे अभ्रक उत्पादन किया जाता है उसका 80% उत्पादन यही दोनों राज्यों के को मिलाकर किया जाता है। आशा करता हूँ समझ गए होंगे। और जब इतना यहाँ पे उत्पादन होता है अभ्रक का, तो आखिर तो इसको बेचता भी तो होगा, तो सबसे ज़्यादा कौन सा देश खरीदता है? आप लोग याद रखिएगा, अमेरिका सबसे ज़्यादा अभ्रक का भारतीय आयातक है, जैसे कि यहाँ पे मैंने लिख दिए हैं। उसके बाद दोस्तों आता है चूना पत्थर। चूना पत्थर का आखिर उपयोग क्या होता है? तो याद रखिएगा, चूना पत्थर का जो सबसे ज़्यादा उपयोग होता है ना, वो सीमेंट उद्योग में उपयोग होता है। उसके बाद लौह इस्पात में यहाँ पे उपयोग होता है। और फिर सबसे कम जो उपयोग होता है, यानी कि लगभग चार प्रतिशत जितने भी भारत में चूना पत्थर का उत्पादन होता है उसमें से चार प्रतिशत के रसायन का जो यहाँ पे मतलब चूना पत्थर का रसायन में उद्योग में उपयोग होता है। आशा करता हूँ आप लोग इतना चीज़ें समझ गए होंगे। उसके बाद देश का जो 35 प्रतिशत चूना पत्थर जो है वो केवल और केवल मध्य प्रदेश से प्राप्त कर लिया जाता है। I hope कि आप इतना बातें समझ गए हैं। यहाँ से स्टार्ट होता है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, यानी कि जो भी मैंने आपको संसाधन पढ़ाए, खनिज संसाधन, उससे यहाँ पे क्या कुछ आपका बुक्स में ऑब्जेक्टिव के रूप में दिया है तो मैं आपको बता देता हूँ। भारत में लगभग कितने खनिज पाए जाते हैं? तो याद रखिएगा लगभग 200 खनिज पाए जाते हैं। और लौह युक्त खनिज का उदाहरण कौन सा है? तो मैंने जैसा कि बताया ऊपर में, मैग्नीज जो है लौह युक्त खनिज का उदाहरण है। इसको लोहा और मैग्नीज के साथ में यहाँ पे मिश्र धातु भी बनाया जाता है। उसके बाद यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए थे आपके कि निम्नलिखित में से कौन सा धात्विक खनिज है। याद रखिएगा जो सोना है आपका धात्विक खनिज है। उसके बाद किस खनिज को उद्योगों की जननी माना जाता है, यानी कि वो लोहा है। ये बहुत बार सवाल पूछा भी जा चुका है कि उद्योगों का जननी किसको बोला जाता है, तो वो लोहा को बोला जाता है। कौन लौह अयस्क का एक प्रकार है? जैसा कि देख सकते हैं तो लिग्नाइट, हेमेटाइट और बिटुमिनस ये तीनों ही यहाँ पे प्रकार है, आप लोग याद रखिएगा।
अगला आता है कि कौन सा भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य है? तो जो सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य है ये यहाँ पे कहाँ पे? कर्नाटक हुआ आपका। मैंगनीज उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो सबसे यहाँ पे भारत में स्थान तीसरा स्थान है। मैंने बताया जो पहला स्थान है वो रसिया का स्थान है, दूसरा जो स्थान है वो साउथ अफ्रीका का स्थान है और यहाँ पे तीसरा स्थान जो है भारत का स्थान है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ। उड़ीसा का जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे उड़ीसा में जो है किस खनिज का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो वो याद रखिएगा तांबा यहाँ पे सबसे ज़्यादा उत्पादक है। उसके बाद एल्युमिनियम बनाने के लिए किस खनिज का आवश्यकता पड़ती है? तो जो एल्युमिनियम बनाने के लिए आवश्यकता पड़ती है मित्र, वो पड़ता है बॉक्साइट का। I hope कि आप लोग इतना समझ गए होंगे, ठीक है। अगला आते हैं, भूख प्यास नहीं लगा है आप लोग को। अगला पॉइंट देख लेते हैं। अगला पॉइंट जैसे कि आइएगा यहाँ पे, सीमेंट उद्योग का सबसे प्रचुर कच्चा माल क्या है? तो जो सबसे प्रचुर कच्चा माल है वो चूना पत्थर है आपका, यहाँ पे बिल्कुल आपका राइट आंसर होता है। तो यहाँ पे आपका जो भी खनिज संसाधन थे, खनिज संसाधन के महत्वपूर्ण जो प्रश्न थे, जो भी किताब में बुलेट पॉइंट थे, मैंने आपको सारा कुछ वो बता दिए। अब यहाँ से उसी चैप्टर में अगला पॉइंट स्टार्ट होता है शक्ति, ऊर्जा संसाधन। खनिज संसाधन तो पढ़ लिए, अब ऊर्जा संसाधन के बारे में पढ़ते हैं। ऊर्जा संसाधन में क्या कि मतलब ऊर्जा कहाँ कहाँ से हमारे भारत में उत्पन्न होती है, उसका कैसे कैसे यू मतलब भारत में उसका उपयोग होता है, इसी तरीके की चीज़ हम लोग पढ़ेंगे। आप लोग याद रखिएगा, कोयला का उपयोग करके सबसे पहले जो वाष्प शक्ति का विकास हुआ था ना, वो हुआ था इंग्लैंड में। आप लोग मोस्ट इंपोर्टेंट है, वी वी आई है, आप लोग ये चीज़ याद रखिएगा। उसके बाद जो भी यहाँ पे जैसे कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, प्राकृतिक गैस हो गए, जल विद्युत हो गए, आणविक ऊर्जा स्रोत हो गए, ये जो सारा कुछ यहाँ पे जैसे कि देख रहे हैं उसको बोलते हैं वाणिज्यिक ऊर्जा स्रोत। आप लोग याद रखिएगा। ऐसा भी याद सकते हैं, जो भी जिससे ऊर्जा प्राप्त होती है उसको वाणिज्यिक ऊर्जा स्रोत बोलते हैं। नॉर्मली बात, जैसे आपका अगर के ऊर्जा प्राप्त करने का स्रोत आएगा तो क्या मन में आएगा? गैस आ जाएगा, कोयला आ जाएगा, पेट्रोलियम आ जाएगा, जल विद्युत आ जाएगा, यही सब ना आएगा। तो इसको बोलते हैं यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं वाणिज्यिक ऊर्जा स्रोत बोलते हैं। उसके बाद आता है गोंडवाना समूह और टर्सियरी समूह, एक एक करके हम पढ़ते हैं। जो ये गोंडवाना समूह है, यहाँ से छियानवे प्रतिशत कोयला भारत में प्राप्त किया जाता है गोंडवाना समूह से। इस क्षेत्र में मुख्यतः चार नदियां हैं। कौन कौन सा नदी है? दामोदर नदी, सोन नदी, महानदी और वार्धा गोदावरी नदी। यहाँ पे चार नदी महत्वपूर्ण है। तो आप लोग ये चीज़ याद रखिएगा। सब भारत, ये सवाल आपसे पूछा जाएगा कि भारत में सबसे ज़्यादा कोयला किस समूह से पाया जा में पाया जाता है? गोंडवाना समूह, टर्शियरी समूह और इनमें से कोई नहीं होगा। इस तरीके से आपको ऑप्शन दे देगा। तो आप लोगों को यहाँ पे गोंडवाना समूह बिल्कुल राइट करके आना होगा। अगला पॉइंट आता है टर्शियरी समूह।
ठीक है दोस्त, जैसे ही टर्शियरी समूह में आइएगा तो मैंने आपको बता दिया गोंडवाना समूह के बारे में। अब आते हैं टर्शियरी समूह के बारे में। टर्शियरी जो समूह है, गोंडवाना समूह के बाद टर्शियरी समूह के कोयले का निर्माण हुआ था, क्योंकि पहली बार सबसे पहले जो कोयला का निर्माण जो हुआ था किस में हुआ था, गोंडवाना समूह में हुआ था, जिसमें कि यही जो चार नदी बताएं इसमें हुआ था। उसके बाद आता है टर्शियरी समूह का कोयला, यह साढ़े पाँच करोड़ वर्ष पुराना है। टर्शियरी कोयला में मुख्यतः जो क्षेत्र आते हैं वो असम हो गए, अरुणाचल प्रदेश हो गया, मेघालय हो गया और नागालैंड हो गया। ये जो भी राज्य आपको नज़र आ रहे हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण राज्य हैं। जैसे कि लास्ट में जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें आपसे पूछ लिया गया, पूछा था कि काली मिट्टी का विस्तार भारत के किन किन राज्यों में पाए जाते हैं। तो इससे पहले के जो मैं लेक्चर लिया था, यानी कि क्लास टेंथ का ज्योग्राफी के पार्ट टू का जो मैं पढ़ा रहा था, तो उसमें वो चीज़ मैंने पढ़ाए हैं। तो जल्दी से आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि काली मिट्टी का जो विस्तार है वो भारत के कितने राज्यों में पाए जाते हैं, और जो सबसे मोस्ट तीन हैं वो उसका नाम बताइएगा आप लोग, ठीक है। उसके बाद आता है कोयले का वर्गीकरण। कोयले का वर्गीकरण चार भागों में किया गया है। सबसे पहला आता है एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। जो एंथ्रासाइट होता है दोस्तों, इसको सबसे सर्वोच्च कोटि का कोयला माना जाता है। इसमें जो कार्बन प्रतिशत होता है, यानी कि कार्बन का प्रतिशत होता है, वो नब्बे प्रतिशत से अधिक होते हैं, आप लोग याद रखिएगा। इसे कुकिंग कोयला भी बोला जाता है, यानी कि इससे खाना बनाने का काम आया जाता है। उसके बाद धातु गलाने का भी ये काम आता है एंथ्रासाइट। उसके बाद आता है यहाँ पे बिटुमिनस। बिटुमिनस में सत्तर से नब्बे प्रतिशत कार्बन प्रतिशत पाया जाता है और भारत का अधिकतर कोयला इसी श्रेणी का है, किसका, बिटुमिनस का। उसके बाद आता है लिग्नाइट। लिग्नाइट सबसे यह निम्न कोटि का कोयला माना जाता है, जिसमें कार्बन अगर देखिएगा ना तो तीस से सत्तर प्रतिशत के बीच में यहाँ पे कार्बन होता है। इससे भूरा कोयला भी बोला जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है इसका भूरा कोयला। एग्जाम में यही डायरेक्ट सवाल आपसे पूछा जाएगा कि भूरा कोयला, भूरा कोयला किसे कहा जाता है, और यही चारों ऑप्शन दे देगा। तो याद रखिएगा यहाँ पे आपको लिग्नाइट मारकर सही आना है। आशा करता हूँ आप लोग इतना समझ गए होंगे। अगला पॉइंट आता है पीट का, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आपका पीट है। पीट कोयला में कार्बन का जो प्रतिशत होता है दोस्तों वो तीस प्रतिशत से कम पाया जाता है और दलदली भागों में ये पाया जाता है। आई होप कि आप लोग जो भी कोयला के बारे में दिया गए थे तो नॉर्मली चीज़ें जान गए। सवाल यहीं से सबसे ज़्यादा आता है कि भूरा कोयला किसे कहते हैं और इसमें कौन सा सबसे सर्वश्रेष्ठ कोयला होता है, जैसे कि मैंने बताया एंथ्रासाइट। यही दो तीन चार सवाल इसमें से बनते हैं। कोयले के भंडारण एवं उत्पादन के दृष्टि से याद रखिएगा झारखंड जो है विश्व विश्व नहीं भारत का पहला स्थान यहाँ पे रखता है। और जो तलचर है कोयले का विशाल भंडार है तलचर में भी।
अगला आता है जो टर्शियरी युग में बना जो कोयला होता है वो थोड़ा सा सही किस्म का नहीं होता है, थोड़ा सा कम किस्म का होता है, जिसे घटिया किस्म भी बोल सकते हैं आप लोग। यह कोयला मेघालय के दारगिरी, चेरापूंजी, लेत्रियुंगी और मावलंग में इस क्षेत्र में पाया जाता है टर्शियरी युग का, जैसा कि मैंने बताया ऊपर में। अरुणाचल प्रदेश में नामचिंग और नामरूप कोयला का जो क्षेत्र है दोस्तों, ये आप लोग याद रखिएगा। और साथ ही साथ ये भी भी आई है जो कि अभी कुछ दिन पहले यहाँ पे न्यूज़ में भी था, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जम्मू कश्मीर में कोयला का कौन सा क्षेत्र है, तो कालाकोट आपका यहाँ पे कोयला क्षेत्र है, वहाँ से माइनिंग किया जाता है। अगला आता है कि भारत विश्व का एक प्रतिशत पेट्रोलियम का उत्पादन करता है और भारत में जो प्रथम बार यहाँ पे तेल का कुआं खोदा गया था तो अठारह सौ छियासठ ईस्वी में खोदा गया था। कहाँ पे? असम घाटी में खोदा गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट, यहाँ से सब पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट है, आप लोग भूलिएगा नहीं, याद रखिएगा। अगला आता है कि 1890 ईस्वी में डिगबोई क्षेत्र में तेल का यहाँ पे तेल मिला था। उसके बाद यहाँ पे उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में खंभात के क्षेत्र में खोजा गया और 1975 ईस्वी में बम्बई हाई में तेल का पता चला था। तो आप लोग याद रखिएगा, सबसे पहले तेल का कुआं कहाँ खोदा गया था? तो असम के घाटी में अठारह सौ छियासठ ईस्वी में। डिगबोई क्षेत्र में तेल कब मिला था? तो 1890 ईस्वी में मिला था। खंभात के क्षेत्र में उन्नीस सौ उनसठ में और 1975 में बम्बई हाई में तेल खोजा गया था। ठीक है, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश के निगरू और नागालैंड का बोरहोला जो है वो तेल क्षेत्र के लिए जाना जाता है। गुजरात जो क्षेत्र है दोस्तों, पहली बार उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में तेल का पता चला था गुजरात क्षेत्र में। इसका जो मुख्य उत्पादक है अंकलेश्वर, कलोल, नगवां, कसाबा और मेहसाना आदि है। कभी-कभी तो डायरेक्ट यही पूछ ले, लेता है कि अंकलेश्वर तेल क्षेत्र किस राज्य में स्थित है, तो आप लोग याद रखिए गुजरात मारना है। बहुत सारे लोग महाराष्ट्र वगैरह भी मार देते हैं, तो वहाँ पे याद रखिएगा। उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण है यहाँ पे बम्बई हाई क्षेत्र, जो कि तेल का क्षेत्र है। यहाँ 1975 ईस्वी में तेल खोजने का कार्य शुरू हुआ था और उसके बाद समुद्र में एक जगह पे सागर सम्राट नामक मंच बनाया गया है, जो एक जलयान है। क्या है? सवाल आपसे यही पूछा जाएगा कि सागर सम्राट क्या है? यह एक सागर है, यह एक महासागर है, यह एक किसी सेना का नाम है, भारतीय नौ सैनिक का नाम है। तो आप लोग याद रखिएगा जो ये सागर सम्राट है वह एक जलयान है और पानी के भीतर तेल के कुएं खोदने का कार्य करता है, जो भारत के कुल उत्पादन का छियासठ प्रतिशत उत्पादन करता है सागर सम्राट। ठीक है, अगला आता है उन्नीस सौ एक ईस्वी में भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना कहाँ लगाया था? तो असम के डिगबोई में स्थापना हुआ था। कब? 1901 ईस्वी में, जो कि वीवीआई होता है। आप लोग इसको याद रखिएगा। ठीक है, आशा करता हूँ समझ गए होंगे। उसके बाद है कि उन्नीस ईस्वी में दूसरी परिष्करणशाला मुंबई में स्थापित किया गया। मैंने सबसे पहला बार बताया कि 1901 ईस्वी में यहाँ पे तेल शोधक कारखाना बनाया गया, जो दूसरा बनाया गया बहुत सालों के बाद, यहाँ पे तिरपन सालों के बाद उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में बनाया गया। कहाँ पे? तो इसको बनाया गया मुंबई में बनाया गया। और आज देश में अगर करंट सिचुएशन में देखिएगा तो 25 जो है यहाँ पे तेल शोधक कारखाना कार्यरत है। आशा करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे। आज का क्लास यहीं पर रखते हैं। कल आपका जो मैं पढ़ाऊंगा वो प्राकृतिक गैस पढ़ाएंगे और इसके बाद आपका यहाँ पे चैप्टर नंबर वन समाप्त हो जाएगा और पाँच छः क्लास आएंगे, उसके बाद क्लास टेंथ का आपका समाप्त हो जाएगा। आशा करता हूँ आपको वीडियो ये अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो जल्दी से वीडियो को यहाँ पे लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.